Hello friends, कैसा सब लोग। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ, कुछ नए बच्चे भी आते हैं चैनल के ऊपर तो पूछते हैं सर जो आपका CTET का बैच रहने वाला है तो कौन कौन टीचर उसके अंदर हमको पढ़ाएंगे, क्या क्या कंटेंट उसके अंदर हमको मिलेगा और किस प्रकार से हम लोग यहाँ पर तैयारी आप लोगों के लिए कराने वाले हैं। तो सभी चीजों के बारे में एक एक करके मैं आपको बता देता हूँ। आप लोग देख रहे होंगे मेरे साथ में जो आपके CTET के बैच में सभी टीचर यहाँ पर रहने वाले हैं, एक एक करके वो भी अपने सब्जेक्ट के बारे में बताएंगे, ये एक एक करके आपकी कैसे तैयारी कराने वाले हैं उसके बारे में आपको चीजें बताएंगे, ठीक है। तो सभी चीजों के बारे में आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बता देता हूँ। I hope आप लोग इसको ध्यान से सुनोगे और जो आप लोग बैच के रिगार्डिंग कोई जितनी भी चीजें है वो सभी आप लोगों की यहाँ पर आज क्लियर हो जाएंगी। तो सबसे पहले मैं आपको बैच के बारे में बता देता हूँ, फिर सभी जितने भी टीचर है एक एक करके अपने बारे में आपको बता देंगे, सब्जेक्ट के बारे में बता देंगे, क्या पढ़ाएंगे वो चीज आपके सामने शेयर कर देंगे, ठीक है। तो सर पहले मैं स्टूडेंट को यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है जी। गुड इवनिंग सभी को, <laughs> मैं ठीक हूँ, I hope आप लोग सब ठीक होंगे। तो चलिए पहले मैं इसकी आपको इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ, then उसके बाद हम लोग एक एक करके इसको यहाँ पर बता देंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर स्क्रीन पर दिख रहा होगा, आप लोगों ने सभी टीचर को एक साथ में यहाँ पर देख भी लिया होगा। अगर मैं इसके बैच की बात करूं तो जो आपका पेपर वन हो चाहे आपका पेपर टू हो, ये आप लोग दोनों भी एक साथ में देना चाहते हो, क्योंकि कुछ फैमिली के अंदर ऐसा होता है कि बहन भाई होते हैं या बहन बहन जो भी होते हैं एक साथ में भी लेना चाहते हैं, ठीक है। तो जो भी आपका पेपर बने आप लोग इसको यहाँ पर ले सकते हो, क्योंकि CTET का ऑलरेडी जो हमारा बैच होता है तो इसको मुझे मुंह से कहने की जरूरत नहीं है कैसे हम तैयारी कराते हैं या किस प्रकार से इसके अंदर रिजल्ट होता है, वो आप लोग किसी भी अपने जान पहचान वालों से पूछ सकते हो, जिसको आप लोग Sachin academy ऑफिशियल एप्लीकेशन के ऊपर जाकर ले सकते हो, ठीक है। उसका प्रोसेस मैं आपको बता दूंगा, कुछ आपको प्रॉब्लम हो तो ये व्हाट्सएप नंबर आपको दिया हुआ है, इस पर आप लोग यहाँ पर मैसेज कर देना। अब देखिए जरा मैं आपको वो चीजें बता देता हूँ इस बैच के अंदर आपको क्या क्या चीजें मिलने वाली है, ठीक है। देखिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, मान लीजिए आप लोगों का पेपर फर्स्ट है, तो चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो चाहे आपका पेपर सेकंड हो या उसके अलावा आपके दोनों ही हो, तो इसके अंदर आपको लाइव क्लासेज मिलेगी, ठीक है। लाइव क्लास के बाद साथ में आपको मॉक टेस्ट यहाँ पर मिलेंगे। देखिए पेपर आपका ऑफलाइन है, ठीक है, बट इससे पहले जो आपका ऑनलाइन पेपर था तो मैंने ऑनलाइन पेपर के पैटर्न पर ही मतलब आपके मॉक टेस्ट बनाए थे कि लास्ट के टाइम में आपको बहुत हेल्प करेंगे। एक तो यहाँ से सीधे क्वेश्चन भी मिल जाते हैं, दूसरी बात आपके यहाँ पर प्रैक्टिस हो जाती है, टाइम मैनेजमेंट हो जाता है। जो बच्चे बहुत अच्छा स्कोर करते हैं तो वो मॉक टेस्ट जरूर प्रैक्टिस करते हैं, जो कि आपको सभी इसी के अंदर मिलेगा। डाउट क्लासेस का यहाँ पर ऑप्शन है, कुछ आपके डाउट है तो उसको पूछ लेना, वरना पर्टिकुलर क्लास उसके ऊपर रखी जाती है। CTET के नोट्स, इसको CTET के नोट्स ना करके अगर आप लोग लिख दोगे यहाँ पर सचिन सर नोट्स लिख दोगे तो ज्यादा सही रहेगा, क्योंकि जो आपके नोट्स का प्रचलन है ये सबसे पहले मैंने इसको यहाँ पर देना शुरू करा था और ये नोट्स इतने रहते थे अगर बच्चा इसको भी अच्छे प्रकार से करेगा तो उसको कुछ करने की जरूरत यहाँ पर नहीं पड़ती थी।
देखिए नोट्स के अंदर एक तो आपका कंटेंट जो होता है वो कंटेंट इसके अंदर आपको मिल जाता है, दूसरी बात प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं। CTET मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन अच्छे तरीके से कर लिए तो समझ लो आपका CTET का एग्जाम अच्छे नंबर से निकल जाएगा। तो जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास अच्छी खासी क्वांटिटी में प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होते हैं, चाहे पेपर ऑनलाइन हुआ हो तब के हो, चाहे ऑफलाइन हो तब के हो आपके, ठीक है। तो आपको प्रीवियस ईयर के लिए कोई भी बुक लेने की जरूरत नहीं है। हालांकि मेरा प्लान था कि मुझे अपनी बुक लॉन्च करनी थी, बट वो डिले हो गई और मेरे नाम से फेक बुक पूरे देश भर के अंदर बिक रही है, ठीक है। तो मेरी नहीं आई लेकिन फेक बुक पहले आ गई। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के लिए आपको फिर अलग से कुछ भी लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो ऑलरेडी आपको इन्हीं के अंदर मिल जाएंगे, बैच के अंदर जो आपको नोट्स मिलेंगे। उसके अलावा साथ में आपका देखिए एक महत्वपूर्ण सेक्शन होता है आपका एन सी ई आर टी का, क्योंकि जैसे मान लीजिए आप लोग जो भी अपने सब्जेक्ट की तैयारी करते हो, ई वी एस पढ़ते हो, सोशल साइंस पढ़ते हो, साइंस पढ़ते हो, मैथमेटिक्स भी पढ़ते हो, तो एन सी ई आर टी बड़ा महत्वपूर्ण रोल निभाती है। तो एन सी ई आर टी के लिए कुछ बच्चे तो बुक लेते हैं कि बुक से पूरा डिटेल में पढ़ते हैं, लेकिन अगर आप लोगों ने बैच ले रखा है तो इसके अंदर आपको एन सी ई आर टी भी मिल जाएगी और जितने भी हमारे यहाँ पर जो टीचर्स है वो आपको एन सी ई आर टी यहाँ पर पढ़ाते हैं, क्योंकि पेपर सारा आता ही उसी में से है, बट वो किस प्रकार से पढ़नी होती है वो सभी एक एक करके आपको यहाँ पर बता देंगे, ठीक है। तो नोट्स के अंदर ये सब चीज आपको मिलती है, इसलिए मैं कहता हूँ ये कंप्लीट नोट्स होते हैं जो इस प्रकार आपको नहीं मिलते देखने को, ठीक है। रिकॉर्डेड क्लास भी आपको मिल जाएगी, लाइव क्लास के बाद आपकी रिकॉर्डेड फॉर्म में चली जाएगी। तो चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो, पेपर सेकंड हो, दोनों पेपर हो, ये सभी चीज आपको बैच के अंदर मिलेगी। और ये बैच जो आपका रहेगा देखिए ये आपका ऑलरेडी आपका कम हो गया है, सिर्फ नौ सौ नब्बे का, यानी एक हजार रुपए से भी आपका कम का है। और इसके अंदर ये आपके डिस्काउंट दिया हुआ है और ये आपका अट्ठारह नवंबर तक आपका डिस्काउंट रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद कोर्स जो कोर्स की फीस है वापस आपकी सेम उतने पर ही आपकी हो जाएगी, ठीक है। तो अट्ठारह नवंबर तक आप लोग ये जो डिस्काउंट इसके अंदर दिया है उसका आप लोग फायदा उठा सकते हो। पेपर फर्स्ट हो, सेकंड हो, आपके दोनों ही प्रकार के यहाँ पर आपके पेपर बनते हो। रही इसकी क्लासेस की बात, देखिए मेरा विचार था दो दिन बाद मैं इसकी क्लास स्टार्ट कर दूं, पर दो दिन कराने के बाद आपके त्योहार शुरू हो जाएंगे, दीपावली वगैरह आपकी शुरू हो जाएगी, तो टीचर भी बिजी हो जाएंगे तीन चार दिन, आप लोग भी बिजी होंगे। तो इसकी जो क्लास रहेगी आपकी वो सोलह नवंबर से मैं आपकी क्लास स्टार्ट करा दूंगा, तब तक आप लोग इसके अंदर एनरोल कर सकते हो। और उसके अलावा फिर जितनी भी तैयारी की जिम्मेदारी वो आप लोग हम लोगों के ऊपर यहाँ पर छोड़ देना है, ठीक है। तो ये आप लोगों की क्लास सोलह से स्टार्ट हो जाएगी और अट्ठारह तक आपको डिस्काउंट मिल रहा है, जिसमें पेपर फर्स्ट हो चाहे आपका पेपर सेकंड हो, ठीक है। पेपर सेकंड के अंदर जो भी आप लोगों ने अपना सब्जेक्ट लिया हो, सोशल साइंस लिया हो या मैथ साइंस लिया हो, तो ये आपको यहाँ पर मिल जाएगा। उसके अलावा अगर दोनों ही आप लोग लेना चाहते हो तो दोनों भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, दोनों पेपर एक साथ में, ठीक है। तो I hope जितनी इसके अंदर डिटेल थी वो मैंने दे दी। अब देखिए यार एक एक करके मैं जितने भी टीचर है सभी को बुला लेता हूँ, उसके बाद आप लोग इसको प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर लेना और उसके बाद अपने इस बैच को ले सकते हैं। तो सभी टीचर्स एक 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 करके आ जाइए और अपने सब्जेक्ट के बारे में आप लोग यहाँ पर बता दीजिए, ठीक है। एक एक करके आ जाइए।
आप लोग आइए साथ, हाँ साथ में सभी लोग एक साथ आइए, बच्चों को दिखाइए एक साथ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूँ लैंग्वेज से शुरुआत कर लेता हूँ मैं, ठीक है। तो लैंग्वेज से शुरुआत करते हैं, पहले आप लोग लैंग्वेज से शुरू करिए। हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत, तीन लैंग्वेज हमारे यहाँ पर होती है। तो सर पहले आप बताइए।
शुभ संध्या प्यारे साथियों, उम्मीद करता हूं सभी लोग स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों CTET के अंदर मैं आपको यहाँ पर आ, हिंदी शिक्षण, जिसे हम हिंदी पेडागोजी कहते हैं, उसके बहुत अच्छे जो नए तथ्य हैं उनके साथ हम इसको अच्छे से करने वाले हैं। उसके साथ में जो गद्यांश पद्यांश आते हैं और साथ में व्याकरण के जो प्रश्न आते हैं उन पर हम और अच्छे से विश्लेषण करने वाले हैं। जो नए तथ्य नई परीक्षाओं में शुरू हुए हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। ठीक है जी।
संस्कृत वाली मैम अब आपको बताएंगे अपने सब्जेक्ट के बारे में।
प्रणाम विद्यार्थियों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ एकदम बढ़िया, स्वस्थ और अच्छे होंगे। तो मेरा नाम कविता गंगवार है, जैसा कि आप लोग जानते हैं। मैं आपको संस्कृत शिक्षण पढ़ाने वाली हूँ, जिसके अंतर्गत गद्यांश और पद्यांश दोनों चीजें आती हैं और कुछ संस्कृत शिक्षण भी पेडागॉजी से पंद्रह नंबर की पेडागॉजी और पंद्रह नंबर के गद्यांश और पद्यांश आते हैं। उसमें कुछ आपका गद्यांश पद्यांश के अंतर्गत ही व्याकरण का रहता है, जो कि आपको कंप्लीट कराया जाएगा। किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं रहेगी।
मैम संस्कृत में थोड़ा सा लगता है बच्चों को कि थोड़ा सा टफ आता है क्योंकि इनकी लैंग्वेज नहीं होती है।
अभी हाँ, कुछ बच्चे ऐसा सोचते हैं कि मतलब बहुत ज्यादा कठिन है, बहुत ज्यादा टफ है, पर ऐसा कुछ भी नहीं है। आप लोग बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, बिल्कुल ही फिक्र मत कीजिए। एक बार आप पढ़ेंगे तो आपको खुद पता लग जाएगा। डेमो वीडियो आपको मिल ही जाएगी। प्रीवियस ईयर के जो बच्चे हैं, पढ़ चुके हैं, वो अच्छी तरह जानते हैं। जो अब की जो पेपर आया है ना, इस बार इतना अच्छा पेपर आया था कि पूरा का पूरा गद्यांश और जो आपके शिक्षण के क्वेश्चन थे सभी बहुत सरल लग रहे थे बच्चों को, सभी पढ़े हुए थे। धन्यवाद, उम्मीद करती हूँ समझ में आया हो।
एक बार लैंग्वेज की बात कर लेते हैं इंग्लिश की,
गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम है निधि और मैं आपको इंग्लिश पेडागॉजी और इंग्लिश ग्रामर पढ़ाऊंगी। इंग्लिश पेडागॉजी में आपने देखा होगा कि हमारा जो इस बार के क्वेश्चंस आए थे थोड़े से कंसेप्ट्स न्यू थे और पैटर्न भी थोड़ा सा क्वेश्चंस का अलग था। तो हम जितने भी तरीके के हमारे क्वेश्चंस आए थे उनको देखेंगे, उनकी प्रैक्टिस करेंगे और ग्रामर में भी हम जितनी भी ग्रामर पूछी जाती है वो सारी की सारी ग्रामर करेंगे और पैसेज की जो अप्रोच होती है कि कम टाइम में हम ज़्यादा सही आंसर कर पाएँ, वो भी सारी चीज़ें हम लोग करेंगे।
ठीक है। अब मैं ई वी एस से स्टार्ट करता हूँ।
हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। तो दोस्तों मैं आपके साथ जो सब्जेक्ट डिस्कस करने वाला हूं वो है आपका बहुत महत्वपूर्ण सब्जेक्ट ई वी एस और साथ में उसकी पेडागोजी। तो दोनों ही चीजें हम बहुत अच्छे से करेंगे और साथ साथ इन दोनों के साथ साथ थ्योरी प्लस पेडागोजी के साथ साथ हम जो आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं जो पैटर्न चेंज होता है, जो उस पर नए क्वेश्चन बनते हैं। जैसे आपने लास्ट ईयर देखा तो असेशन रीजनिंग यानी कथन और कारण वाले जो प्रश्न थे वो नए ऐड किए गए और वो बच्चे देखते ही उन्हें छोड़ देते हैं या फिर तुक्का मार देते हैं। तो उन क्वेश्चनों को आप आसानी से कैसे करेंगे ये मैं आपको बहुत अच्छे से सिखाऊंगा। उन क्वेश्चनों से फिर आपको डर नहीं लगेगा, बल्कि ये सोचोगे कि ऐसे क्वेश्चन और ज्यादा पेपर में आए, तो इस तरह से कराएंगे। और बात करें पेपर सेकंड की, तो वहां मैं आपको ज्योग्राफी प्लस एस एस टी pedagogy दोनों बहुत अच्छे से कराने वाला हूं।
तो सर एक चीज और आपको बताऊं, सर ने कुछ क्वेश्चन तैयार किए हुए हैं एन सी ई आर टी से जो शायद कहीं नहीं है।
हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, पूरा मार्केट आप देख लीजिए, चाहे आप जो मार्केट में प्रैक्टिस सेट है ना उनका देख लीजिए, वो मैंने खुद से किया और चैप्टर वाइज हर चैप्टर से बीस क्वेश्चन।
उनका तो मार्केट वालों का तो वैसे बुरा हाल है सर।
हर चैप्टर से मैंने बीस क्वेश्चन तैयार किए हैं, मतलब केवल अगर कोई क्वेश्चन क्वेश्चन भी कर लेना तो पेपर वहां से बाहर नहीं जाएगा।
हाँ ठीक है, अब ऐसे ठीक है सर के बारे में बात कर लेते हैं जो कौन कौन सब्जेक्ट कराएंगे।
जी नमस्कार प्यारे बच्चों, मैं वीरेंद्र कुमार, मैं पेपर सेकंड के अंतर्गत आपको पढ़ाने वाला हूँ हिस्ट्री और पॉलिटी। तो जो अब हम हाल फिलहाल के उसमें देख रहे हैं तो सबसे जो कठिन लग रहा है बच्चों को या जिसका सबसे कम रिजल्ट आ रहा है वो एस एस टी में ही आपको दिख रहा है। और एस एस टी में इसलिए कि बच्चे को ये भी पता है कि एन सी ई आर टी से बाहर कुछ नहीं आता, लेकिन बहुत सारे बच्चों को ये नहीं पता कि एन सी ई आर टी हम पढ़ते कैसे हैं और एन सी ई आर टी पढ़ने के बाद क्वेश्चन कैसे फ्रेम होंगे। तो मेरा फोकस पूरी क्लास में यही रहेगा कि हिस्ट्री और पॉलिटी पढ़ाने के दौरान कि आपको जो है बेहतर कंटेंट के साथ एन सी ई आर टी कराऊं और साथ ही साथ जो भी आपको टॉपिक पढ़ाया जा रहा है उससे रिलेटेड प्रीवियस में पूछे गए सभी क्वेश्चन और जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकते हैं, जो नए क्वेश्चन बन सकते हैं। तो हमारी स्ट्रेटजी इसी तरह से चलेगी, कंटेंट के साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस, और हम पूरा फोकस करेंगे कि एक भी क्वेश्चन हमारी क्लास से बाहर ना जाए बच्चों।
चलिए अब साइंस की बात कर लेते हैं, आ जाइए सर।
नमस्कार सभी को मेरी तरफ से। तो सबसे पहले तो उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत अच्छे हैं। मैं निखिल गोयल आप लोगों को साइंस में फिजिक्स पढ़ाने वाला हूं। सिर्फ पढ़ाने नहीं वाला, फिजिक्स के साथ रिश्ता बनाने वाले हैं हम लोग, क्योंकि हम फिजिक्स को जीरो से हीरो लेवल तक कवर अप कर लेंगे। एन सी ई आर टी का एक एक वर्ड अच्छे से समझेंगे, एक एक क्वेश्चन बहुत तरीके से करेंगे और ऑब्वियसली सारा पढ़ने के बाद प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो हम डिटेल में करने ही वाले हैं। इन सभी क्वेश्चंस को करने के बाद आप लोगों को यह समझ आएगा कि कहीं से भी आप लोगों का फिजिक्स में क्वेश्चन आता है ना, आप घबराओगे नहीं। बेशक फिजिक्स बच्चों को मुश्किल लगती है, लेकिन मेरी गारंटी है आप लोगों के साथ कि जिस तरीके से हम ट्रिक्स के साथ फिजिक्स को याद करने वाले हैं, कंसेप्ट के साथ फिजिक्स को समझने वाले हैं, किसी भी तरह का क्वेश्चन आए आप आराम से कर लोगे। बाकी डेमो जब चलेगा आप लोगों को समझ ही आने वाला है।
एक एक चीज मैं आपके साथ और शेयर करना चाहता हूँ। देखिए हमारे कुछ टीचर ऐसे हैं जो यू पी एस सी तक की तैयारी कराते हैं, तो आप लोग सोच सकते हो CTET का एग्जाम कितना बच्चा सा होगा, पोते की उम्र का होगा ये तो इनका। ठीक है, तो आप लोग देख सकते हो जो बड़े एग्जाम होते हैं CTET पास होने के बाद जो आपको जॉब दिलाने वाले एग्जाम होते हैं, तो उसमें सभी लोग ये पढ़ाते हैं। ठीक है, तो CTET में तो आपको इतना घबराने की जरूरत नहीं है।
इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रहा हूं बिल्कुल हंड्रेड परसेंट से भी ज्यादा अच्छे से अपन कवर अप करेंगे। कहीं से कैसा भी क्वेश्चन आ जाए आप आराम से कर लोगे। चलिए अभी सर से जानते हैं बाकी साइंस के बारे में।
आइए सर आप बताइए।
धन्यवाद निखिल सर। साथियों नमस्कार, मेरा नाम दीपक पांडे है और जैसा कि आपको पता है पेपर टू में अभी आप फिजिक्स की बात कर रहे हुए थे, तो शेष जो बचे हुए दो आपके हैं यानी कि बायोलॉजी और केमिस्ट्री, तो इसको बहुत ही बेहतर ढंग से हम लोग बात करने वाले हैं, बहुत बेहतर ढंग से समझने वाले हैं। और सबसे महत्वपूर्ण है जो CTET को अलग बनाता है साइंस के अंदर जो पेडागॉजी वाला सेक्शन है, जिससे कि दस प्रश्न आपके बनते हैं और खास करके जो नए विद्यार्थी हैं उनको काफी समस्या आती है। तो बिल्कुल शून्य से पेडागॉजी को पढ़ाने वाला हूं और समझाने वाला हूं कि किस तरीके से साइंस में आप हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हैं। साथ ही साथ यहां पर हम लोग प्रीवियस ईयर्स, जैसा कि सचिन सर अभी कह रहे हुए थे, आप सबको विदित होगा कि प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस को तो लगाना लगाना ही है CTET के अंतर्गत, तो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को तो लगाएंगे ही लगाएंगे। हर वर्ष कुछ नए प्रश्न बनते हैं तो उनको समझने का प्रयास करेंगे साथियों कि इस वर्ष कौन से नए प्रश्न हैं। तो ये आपके लिए जो होगा पिटारे से नया निकलने वाला है। तो मिलते हैं एक नई ऊर्जा के साथ साथियों क्लास में। धन्यवाद।
नहीं सर मैथ वाले रह गए।
ये मेरे तरफ से।
आ जाओ, आपका आ गया होगा, आ जाओ सर, मेन तो रह गए भी मैथ के।
हाँ जी नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सभी बढ़िया होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी CTET की तैयारी में लग चुके होंगे। मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हैं कि मैं आपको मैथमेटिक्स एंड पेडागोजी टीच करता हूं और पुराने बच्चे अच्छे तरीके से जानते हैं कि किस तरीके से हमने कितना बेहतरीन रिजल्ट्स हम ऑलरेडी दे चुके हैं, है ना। तो हमारा टारगेट भी बच्चे ऐसा ही होना चाहिए कि कहीं ना कहीं हम बढ़िया स्कोर ही करना है, है ना। एक सौ पचास मार्क्स का एग्जाम होता है और एक सौ पचास मार्क्स की हमें प्रिपरेशन करनी है, है ना, और तैयारी इस लेवल की होनी चाहिए।
मैथ में बहुत डर लगता है सर इनको बच्चों को, उसका क्या कराओगे?
तो मेरे प्यारे बच्चों, आप मैथमेटिक्स से डरने की जरूरत है नहीं। आपका बैकग्राउंड कुछ भी रहा हो, किस भी किसी भी बैकग्राउंड से आप रहे हो, ठीक है, आप मैथ्स की टेंशन लेनी छोड़ दो, टेंशन लेनी भी नहीं चाहिए, है ना, क्योंकि आपने सुना होगा कि फिक्र करता है क्यों, फिक्र से होता है क्या, कर ले तो खुद पर भरोसा फिर देख होता है क्या, है ना। तो मेरे प्यारे बच्चों, अपने आप पे विश्वास रखना है, विश्वास मजबूत होना बेहद जरूरी होता है, क्योंकि क्योंकि विश्वास अगर कमजोर होता है ना मेरे प्यारे बच्चों, तो इंसान बिखर जाता है। अगर विश्वास दृढ़ व मजबूत है तो इंसान निखर जाता है, ठीक है। तो हमेशा मुस्कुराते रहना है, खुश रहना है, क्योंकि जिंदगी में सदा मुस्कुराते रहो, मुस्कुराना जिंदगी की जरूरत है। जिंदगी जियो इस अंदाज से कि तुम्हें देख के लगे कि जिंदगी कितनी खूबसूरत है। तो जिंदगी बेहद खूबसूरत है, टेंशन लेनी नहीं है, CTET की तैयारी में लग जाना है और इस बार जो आपको मौका मिला है तो चौका लगाना है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो ओके मेरे प्यारे बच्चों, ओके।
चौके छक्के सभी मारना भाई जो भी लगे, ठीक है। चलिए मैं एक थोड़ी सी एक जानकारी आपको दे देता हूँ। जैसे जिन बच्चों ने पिछले CTET रिजल्ट आने के बाद जो कोर्स लिया था, जो अभी रिकॉर्डेड कोर्स लिया था, तो मैंने कहा था उनको आपको कोई पैसा नहीं देना, वो आपका फ्री में एनरोल कर दिया जाएगा। वो मैं जानकारी आपके साथ शेयर कर देता हूँ, ठीक है। तो आप सभी लोगों का thank you sir, आप लोग यहाँ पर आए, ठीक है।
जी जी सर, जी जी धन्यवाद।
आप लोग फिर मिल लेंगे क्लास में, ठीक है। देखिए आप लोग इसको जो आपके बैच रहेगा CTET का, मेरी जो एप्लीकेशन है SACHIN ACADEMY ऑफिशियल, इस पर आप लोग इसको गूगल प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर लेना। तो आपकी ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर जब आप लोग इसको कर लोगे तो यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन आप लोग कर देना, अपनी डिटेल भर देना, नाम, नंबर, ईमेल, जो भी आप लोग यहाँ पर भरते हो। इसको फिल करने के बाद आपके सामने आपके कोर्स आ जाएंगे, स्क्रीन पर भी आ जाएगा, वरना आप पेड कोर्स के अंदर आ जाएंगे, जो आपका पेपर फर्स्ट हो, सेकंड हो, दोनों हो, आप लोग यहाँ पर उसको देख लेना। Then उसके बाद यहाँ पर आप लोग इसको अपना बाई कर लेना, जो भी आपका बाई का पेमेंट का ऑप्शन है उसको कर लेना। Then उसके बाद ये आपकी क्लासेस फिर यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगी। अब देखिए आप लोगों की तरफ से कुछ क्वेश्चन देखने को मिले, जो मैंने आपको बता दिया कि जिन बच्चों ने ऑलरेडी हमारा कोर्स लिया था, ठीक है, रिजल्ट आने के बाद लिया था, तो उनको बार बार देने की जरूरत नहीं है। और जो बच्चे नए ले रहे हैं तो उनको तो सभी लाइव क्लासेज यहाँ पर मिलेगी, जिन्होंने पहले लिया है तो उनको पहले भी रहेगा और ये वाला भी उनको साथ में फ्री में ही उनको मिल जाएगा, ठीक है। और जो बच्चे नए लेना चाहते हैं तो आप लोग मेरी SACHIN ACADEMY ऑफिशियल एप्लीकेशन से जाकर आप लोग इसको ले सकते हो। और इसके बाद कोई भी कंटेंट, कोई भी किताब, कोई भी अलाना फलाना कुछ भी लेने की जरूरत आपको नहीं है, एक रुपया भी फिर आपको इन्वेस्टमेंट कहीं करने की जरूरत नहीं है। क्योंकि एक बार मैं आपसे हमेशा कहता हूँ, अगर आप लोगों ने कोर्स के अंदर ये सारी चीज़ आपको मिल गई तो उसके अलावा आपको कहीं और रुपए देने की, पैसे देने की कुछ भी जरूरत नहीं है। तो इसके अलावा आपको कुछ लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ना एन सी ई आर टी, ना previous year question, content, classes, वो सब इसके अंदर हम आपको दिलाएंगे और आपके एग्जाम तक रहेंगे जब तक आप लोग इसको पास नहीं हो जाते, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर मुझे आपको यही जानकारी देनी थी। I hope आप लोग संतुष्ट हुए होंगे। एक दो क्वेश्चन आपके ले लेता हूँ, काफ़ी क्वेश्चन आपके आ रहे हैं, then उसके बाद मैं वीडियो स्टॉप कर दूंगा और उसके बाद आप लोग सचिन एकेडमी ऑफिशियल एप्लीकेशन से जाकर इसको यहाँ पर एडमिशन ले सकते हो, जो आपके अभी चल रही है और अभी आपका डिस्काउंट भी चल रहा है जो मैंने आपको बताया, और अट्ठारह तारीख तक ही आपका रहने वाला है, ठीक है। तो आप लोग देख लेना, जो आपको सहूलियत लगे उसके अकॉर्डिंग देख लेना। क्वेश्चन ले लेता हूँ यहाँ पर आपका क्या है आपका, ठीक है, ठीक है भाई, thank you thank you, ज़्यादातर आपके आ रहे हैं, ठीक है। जो अपेयरिंग वाले हैं भाई, CTET में अपेयरिंग वालों टेंशन मत लिया करो, मैं बार बार बोल रखा, टीचिंग ट्रेनिंग कोर्स के दौरान पहला भी दिन है तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, बेझिझक होकर फॉर्म भरिए, तैयारी करिए, कोई दिक्कत यहाँ पर आपको नहीं होने वाली है, ठीक है। अच्छा इसमें कमेंट आ रहे हैं, ठीक है, एक दो मैं कमेंट और देख लेता हूँ। यार सब लिखा हुआ है, दोनों पेपर का लिखा हुआ है, दोनों पेपर लेने हो तो ये मिल जाएंगे, पेपर टू लेना हो तो ये मिल जाएगा, पेपर फर्स्ट लेना हो तो आपको मिल जाएगा। सभी चीजें मैंने आपको बता दी, आप लोग एक बार शुरुआत से देख सकते हो, ठीक है। ठीक है भाई आपका, हाँ भर सकते हो भाई, अपेयरिंग वाले जो आप लोग पूछ रहे हो, ज्यादातर यही क्वेश्चन आप लोगों का आ रहा है, आप लोग भर सकते हो, ठीक है, ठीक है। नहीं यूट्यूब पर मैं कराऊंगा क्लासेज आपके लिए, ठीक है, यूट्यूब पर भी कराऊंगा। देखिए बैच के थ्रू क्या होता है, जैसे सभी टीचर लोग आए, साथ में आपको कंटेंट मिल गया, फिर आपको और कोई किताब विताब कुछ लेने की जरूरत नहीं है, सभी टीचर एक साथ में आ गए, अपने सब्जेक्ट को आपको करा रहा हूँ, तो यूट्यूब पर तो मैं आपको कराता ही हूँ, ठीक है, तो वहाँ तो आपकी क्लास चलाऊंगा, लेकिन सभी सब्जेक्ट पढ़ा पाना पॉसिबल नहीं होता है ना, ठीक है। तो इसलिए जो बच्चे प्रॉपर पढ़ना चाहते हैं, एक जगह से पर्टिकुलर टीचर से पढ़ना चाहते हैं और कंटेंट लेना चाहते हैं, तो उनके लिए आपका फिर ये बैच होता है, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो के अंदर मुझे आपको यही जानकारी देनी थी। I hope जितनी भी जानकारी आपको मिलनी चाहिए वो आप लोगों ने ले ली। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, thank you.